नमस्कार जी, welcome back IITian Academy, myself Kailash Kumar, MSc Mathematics department of IIT Kharagpur. दोस्तों, हमने प्रीवियस लेक्चर में द्विपद प्रसार में x की पावर m का गुणांक हमने ज्ञात करना सीखा था और x की पावर m का हमारा जो गुणांक आया था वो आया था टी आर प्लस वन में एन सी आर ए की power n minus r plus minus b r. Okay, x की पावर m का गुणांक। उसके बाद उसके बाद दोस्तों हमने x की x रहित पद का गुणांक हमने ज्ञात करना सीखा, जहां पर x रहित पद का मतलब क्या है कि x की पावर जीरो का मतलब क्या होता है, वन होता है, मतलब इसमें x नहीं होता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आपको ये total T R plus one पद इतना आ गया और यहाँ पर अगर आप x की पावर ज़ीरो रखते हैं तो ये पद जो होता है वो दोस्तों x रहित पद बनता है, मतलब x नहीं रहता इसके अंदर, क्योंकि x की पावर ज़ीरो वन। कहने का मतलब क्या है, इसको जीरो के बराबर आपको रखना है। P n minus r p plus q को आपको किसके बराबर रखना है, P n minus r p plus q को आपको जीरो के बराबर रखना है। आइए दोस्तों इसके बाद में हम कंटिन्यू करते हैं। इसको हमने जीरो के बराबर रखा तो r equal to n p divide p plus q अपना आया। उसके बाद में हमने a plus b plus c की पावर n के प्रसार में पदों की संख्या देखना चाहा और पदों की संख्या दोस्तों n plus one, n plus two, n by two होती है। ये हमने प्रीवियस लेक्चर में हम कर चुके हैं। इसके बाद में हमने इसके बाद में हमने प्रसार जो था उसके द्विपद द्विपद प्रमेय की सहायता से हमने प्रसार करना सीखा और फिर हमने फिर हमने x की पावर माइनस सत्रह का गुणांक ज्ञात किया और उसके बाद दोस्तों x रहित पद का हमने मान ज्ञात किया जो कि हम कर चुके हैं। आइए एक नया कंटिन्यू लेक्चर करते हैं। जैसे देखो हमें जो है वो सेकंड टर्म और थर्ड टर्म दे रखी है हमें दोस्तों। टी टू इसका मतलब क्या है सेकंड टर्म, टी थ्री का मतलब थर्ड टर्म और टी फोर का मतलब क्या है फोर्थ टर्म हमें दे रखी है। हमें binomial expansion में n की वैल्यू हमें बतानी है। ओके, n की वैल्यू क्या होगी। ओके, हमारे पास जो टी टू की वैल्यू है, टी टू की जो वैल्यू है वो है दोस्तों दो सौ चालीस और टी थ्री की जो वैल्यू है वो है सात सौ बीस और टी फोर की जो वैल्यू है वो है एक हज़ार अस्सी। ओके, हमें binomial expansion से प्रसार करने के बाद n की वैल्यू बतानी है। हमें T two, T three, T four बता रखा है, इसका मतलब हमें तीनों में रिलेशन निकालने के बाद n की हमें वैल्यू बतानी है। दोस्तों ए जो ऑप्शन है हमारा वो है पंद्रह होगा, बी ऑप्शन जो है वो बीस होगा, या सी ऑप्शन ये कहता है कि इसकी वैल्यू दस होगी और डी जो ऑप्शन है वो ये है कि पाँच होगा। ओके दोस्तों, हमने T two, T three, T four की वैल्यू बतानी है। हमें ये पता है हम ये कर चुके हैं कि टी आर प्लस वन क्या होता है। Okay, T R plus one क्या होता है, एन सी आर एक्स की power n minus r, okay, और ए की पावर आर। हमें ये पता है टी आर प्लस वन होता है एन सी आर एक्स की पावर एन माइनस आर और ए आर। उसके बाद में दोस्तों टी टू का मतलब क्या है, अगर आर इक्वल टू आप क्या रखते हो, आर इक्वल टू अगर आप वन रखते हो तो यहाँ से क्या आएगा, टी टू आएगा। Okay, r equal to one रखना है टी टू और यहाँ होगा वन प्लस वन दोस्तों। ओके, यहाँ पर क्या होगा, एन सी आर की वैल्यू कितनी है, वन है और एक्स की पावर एन माइनस आर होगा और दोस्तों उसके बाद में होगा ए आर। ओके, उसके बाद में क्या होगा, ए आर होगा। और दोस्तों उसके बाद में अगर आर इक्वल टू अपन टू रखते हैं तो क्या होगा, टी थ्री होगा। तो यहाँ पर होगा T two plus one equal to N C two x की पावर एन माइनस टू। यहाँ पर दोस्तों क्या आएगा, यहाँ पर दोस्तों आएगा वन आएगा और आर की जगह मैंने आपको बताया था वन आएगा। ओके, यहाँ पर दोस्तों क्या होगा, एन सी टू एक्स की पावर एन माइनस टू और ए स्क्वायर होगा और आर इक्वल टू अगर थ्री हो तो क्या होगा, T four equal to T three plus one equal to N C three. और दोस्तों यहाँ से होगा एक्स की पावर एन माइनस थ्री और ए थ्री। ओके, एक्स की पावर एन माइनस थ्री और ए थ्री। दोस्तों यहाँ से हमारा टी टू भी आ गया, टी थ्री भी आ गया, टी फोर भी आ गया। यहाँ से हमें इनके बराबर जो लिख रखा है, यहाँ से हमें जो एन दे रखा है, यहाँ से इसकी वैल्यू हमें फाइंड फाइंड आउट करनी है। तो दोस्तों हमने एक रिलेशन बनाया और रिलेशन किस प्रकार से है कि टी टू को अगर मैं टी फोर से मल्टीप्लाई करता हूँ, टी टू को टी फोर से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, या फिर मैंने ऐसे समझ ली ये वन इक्वेशन है, टू इक्वेशन है, थ्री इक्वेशन है, तो यहाँ मैं ऐसे कर लेता हूँ कि <clears throat> वन को और थ्री को मल्टीप्लाई कर करूँगा और दो का मैं कर दूंगा होल स्क्वायर, जहाँ से हमारी इक्वेशन रिड्यूस होकर किस प्रकार से आएगी आइए देखते हैं। तो यहाँ पर टी टू का मतलब क्या है, एन सी वन है, एन सी वन एक्स की पावर एन माइनस वन और ए वन मल्टीप्लाई दोस्तों मुझे इसको करना है टी थ्री से, इसका मतलब क्या होगा एन सी थ्री एक्स की पावर एन माइनस थ्री और ए की cube. Okay, N C one x की power n minus one a one, N C three x की पावर एन माइनस थ्री और ए थ्री। डिवाइड हमें करना है, <clears throat> इसे करना है। यहाँ से क्या होगा एन सी टू एक्स की पावर एन माइनस टू और दोस्तों क्या होगा ए स्क्वायर होगा। ए स्क्वायर का होल स्क्वायर करना है, ये कर देंगे। चलो पूरे का होल स्क्वायर ले लेता हूँ मैं अभी। ओके, यहाँ से हमने पूरे का होल स्क्वायर कर लिया। दोस्तों यहाँ से हमारी ए की वैल्यू कितनी होगी, होल स्क्वायर निकालने के बाद, होल स्क्वायर खोलने के बाद देखो यहाँ पर क्या है एन सी वन है, एन सी वन की वैल्यू कितनी होती है दोस्तों एन होती है, और फिर एक्स की पावर एन माइनस वन है, एक्स की पावर एन माइनस वन है, और यहाँ से मल्टीप्लाई करूँगा एक्स की पावर एन माइनस थ्री होगा तो एन एन कितना हो जाएगा, ये टू एन होगा और माइनस का फोर हो जाएगा। ओके, समझ में आ रहा है आपको, माइनस वन और माइनस थ्री माइनस फोर। तो यहाँ से दोस्तों क्या होगा, एक्स की power two n minus four होगा। दोस्तों ए की पावर वन है ये है और ए की पावर थ्री है, मतलब ए की पावर फोर होगा। और यहाँ पर एन सी थ्री वैल्यू बच गई। एन सी थ्री की वैल्यू दोस्तों होती है एन, एन माइनस वन और n minus two divide by factorial three. Okay, divide by factorial three और फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू कितनी होती है सिक्स, कोई दिक्कत नहीं है। फैक्टोरियल थ्री को लिख सकते हैं two into three into one. Okay, और यहाँ से ये ऊपर वाला हमने लिख चुके हैं अभी, और यहाँ से कितना होगा एन सी टू की whole square. N C two का मतलब क्या है दोस्तों, एन, एन माइनस वन और फिर एक बार और होल स्क्वायर करनी है तो एन, एन माइनस वन, मतलब हमने दो बार लिख दिया n n minus one by factorial two, तो टू इंटू वन और यहाँ से होगा टू इंटू वन। ओके, ये मैंने एन सी टू का वैल्यू नीचे वाली हमने लिख दी है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। ओके, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद में यहाँ से इसका करेंगे होल स्क्वायर, तो x की power two n minus four होगा, x की power two n minus four होगा और a की पावर दोस्तों चार होगा, कोई दिक्कत नहीं। ये देखो, ये देखो मैंने चलो ऐसे कर लेता हूँ, मैं थ्री टू वन को ऊपर वाले में लिख देता हूँ, कभी ये कन्फ्यूजन हो, थ्री टू वन। ओके, तो यहाँ से दोस्तों हमारे पास क्या होगा, a की पावर फोर था तो यहाँ से a की पावर फोर कैंसिल आउट, x की power two n minus four था, x की power two n minus four cancel out. Okay, ये क्या लिख दिया, एन सी टू की वैल्यू होगी x की पावर टू एन माइनस फोर, ये ये ऐसे ही हमने मल्टीप्लाई के लिए लिखा था। ओके, तो उम्मीद करता हूँ इतना हमने कर चुके हैं अपन। और उसके बाद में दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों टू से टू कैंसिल आउट हो गया, ये यहाँ से टू से टू, एन से एन कैंसिल आउट होगा, इस एन से ये एन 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 कैंसिल आउट हो गया, एन माइनस वन से n minus one cancel out होगा। तो दोस्तों फाइनली हमारे पास जो ऊपर बचेगा वो बचेगा एन माइनस टू, नीचे जो बचेगा एन माइनस वन। और दोस्तों एक जो ये टू है ये ऊपर चला जाएगा और ये जो थ्री है वो नीचे आ जाएगा। ओके, ये इस प्रकार से हमने लिखा। और दोस्तों इसके फाइनली इसके जो बराबर में था वो क्या था वो और देख लेते हैं। इसके बराबर में था कि दो सौ चालीस इंटू एक हज़ार अस्सी डिवाइड बाई सात सौ बीस इंटू सात सौ बीस, क्योंकि हमने इक्वेशन वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो सात सौ दो सौ चालीस इंटू एक हज़ार अस्सी और टी थ्री की वैल्यू कितनी है सात सौ बीस इंटू सात सौ बीस, ये हमने कर दिया। जीरो से जीरो कैंसिल आउट हमने कर दी। ओके, चौबीस एकम चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर। ओके, और यहाँ से अगर इसको तीन से काटेंगे, इसको काटेंगे तो ये क्या होगा, डिवाइड करेंगे तो थ्री और यहाँ बचेगा वन और एट, तो सिक्सटीन होगा, छत्तीस से इसको कटेगा। ओके, और यहाँ से इसको काटेंगे छत्तीस दूनी बहत्तर। ओके दोस्तों, तो यहाँ से होगा अपना वन बाई टू। उम्मीद करता हूँ इतना हमें समझ में आया होगा। यहाँ तक समझ में आ गया तो दोस्तों अब इसको कर लेते हैं, इक्वल टू क्या होगा एन माइनस।
यहाँ से दोस्तों क्या होगा, एन माइनस टू बचेगा divide by n minus one बचेगा, और इस दो को यहाँ से मल्टीप्लाई कर दूंगा, इसे मल्टीप्लाई करूँगा तो दोस्तों थ्री बाई फोर होगा हमारा। और थ्री बाई फोर होने के बाद इसको करेंगे सॉल्यूशन, तो चार को करूँगा एन माइनस टू से, तो चार इंटू फोर एन माइनस आठ इक्वल टू, उसके बाद में होगा दोस्तों three n minus three. Okay, यहाँ से चार एन माइनस तीन एन, तो एन बचेगा इक्वल टू, इसको उधर साइड में ले जाएंगे तो आठ माइनस तीन क्या होगा, पाँच होगा। ओके, तो एन इक्वल टू दोस्तों हमारी फाइनली वैल्यू क्या आई है, पाँच हमारी वैल्यू एन इक्वल टू आ गई। ओके, तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा आपको। अभी हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हमें दे रखा है। अब देखो दोस्तों एक और हमारे पास काफ़ी बार काफ़ी बार क्वेश्चन आ जाता है और इसका अपन समझते हैं। जैसे क्वेश्चन क्या है हमारा, फिर उसके बाद में हम थ्योरी समझना प्रयास करते हैं। ओके, कि जो binomial expansion है उसके अंदर हमें फिफ्थ टर्म बतानी है, fifth term from end, fifth term from end in the expansion, in the expansion. Okay, last से पांचवी टर्म मुझे बतानी है कि लास्ट से पांचवी टर्म कौन सी होगी एक्सपेंशन के अंदर। दोस्तों मेरा जो क्वेश्चन था वो है कि x के स्क्वायर वाई सॉरी x के क्यूब बाई टू माइनस और टू एक्स की cube by whole power nine is. Okay, मेरे को बताना है कि लास्ट से पांचवी टर्म क्या होगी, लास्ट से पांचवी टर्म क्या होगी। और दोस्तों हमारे पास जो ऑप्शन नंबर वन है वो है सिक्सटी थ्री एक्स की क्यूब, दूसरा जो ऑप्शन है वो है माइनस दो सौ बावन बाई एक्स के क्यूब, सी जो ऑप्शन है वो है छः सौ बहत्तर और एक्स की पावर अठारह, और डी जो ऑप्शन है वो है none of this, N O T none of this. Okay, अब दोस्तों स्टार्टिंग से टर्म जो अगर निकालना हो, इसने अब क्वेश्चन में क्या पूछा है ये देखो आप, एंडिंग से आपको टर्म पूछा है कि एंडिंग एंड से पांचवा टर्म क्या होगा। ओके, जैसे देखो x प्लस ए की पावर n था, तो यहाँ से पूछ रहा है एंडिंग से, स्टार्टिंग से अगर आपको पूछे ना जब तो आप बता दोगे, एंडिंग से पूछेगा तो एंडिंग से क्या होगा, ए की पावर n होगा, फिर ए की पावर n माइनस वन होगा, इस प्रकार से करते करते एंडिंग से आपको लेके चलना है इसके अंदर। ओके, तो अब दोस्तों हम करेंगे, अगर हमें एंडिंग से पूछा जाता है तो हम किस प्रकार से करेंगे। दोस्तों हम इतना जानते हैं, हमें इतना पता है।
कि दोस्तों टी आर प्लस वन वाला जो पद है वो क्या होता है, एन सी आर एक्स की power n minus r a r होता है। टी आर प्लस वन वन वा पद जो है वो ये होता है। अब ये क्या होता है, स्टार्टिंग से आरवा पद होता है। ओके, स्टार्टिंग से आरवा पद कौन सा होता है, ये होता है। अब मान लो हमें जो प्रोग्रेशन जो हमने पढ़ी है पहले A P G P A P G P H P, इस प्रकार से हमने अगर जो भी प्रोग्रेशन पढ़ रखी है उसके अंदर अगर हमें मान लीजिए टोटल टर्म कितनी है, एम है, जैसे कि दो चार छः आठ दस बारह चौदह और सोलह। दोस्तों इस कंसेप्ट को आपको समझना है कि हमें किस प्रकार से याद करना है कि इसका फॉर्मूला क्या होने वाला है, ये हम समझने आज जा रहे हैं। ओके, अगर हमें एपीजीपी की फॉर्म में कुछ भी अगर दे रखा हो और हमें स्टार्टिंग से या एंडिंग से टर्म पूछी हो तो हम कैसे ज्ञात करेंगे। ओके, तो एपीजीपी के अंदर भी हमें एंडिंग से पूछता है तो टोटल दोस्तों जिसके अंदर मान लीजिए अगर इसके अंदर एपीजीपी एपी के अंदर अगर एम टर्म है, कितनी है, एपी के अंदर एम टर्म दे रखी है और हमें ऐसे पूछ ले एम टर्म दे रखी हो, एम टर्म का मतलब क्या है कि मान लीजिए ओके, और एन टर्म के बारे में आपको पूछा जाए कि एनवे लास्ट से पांचवा टर्म कौन सा होगा, समझ में आ रहा है, लास्ट से। और आप क्या करोगे फिर, मान लीजिए हमारे पास यही क्वेश्चन है, है ना, इस क्वेश्चन को मैं लेके चलता हूँ। M इक्वल टू आपको कितना दे रखा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ टोटल। तो आपके पास क्वेश्चन आएगा कि एक सीक्वेंस है ये जो है एपीजीपी में है, तो उसमें टोटल आठ टर्म है। ओके, आठ टर्म है और लास्ट से आपको बताना है कि तीसरी टर्म कौन सी होगी। ओके, तो देखो हमें पता है कि इसके अंदर कितनी टर्म दे रखी है, एम टर्म दे रखी है, लास्ट से हमें तीसरी टर्म देख पूछा है। ओके, तो टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ टर्म है। आपको पूछा है लास्ट से तीसरी टर्म क्या होगी। ओके, लास्ट से तीसरी टर्म वन टू थ्री, लास्ट से तीसरी टर्म क्या होगी, बारह होगी। तो हमें ये जानना है, आपको पूछेंगे लास्ट से तीसरी टर्म क्या होगी, है ना। तो हमें ये ज्ञात करना है कि स्टार्टिंग से कौन सी टर्म होगी, स्टार्टिंग से कौन सी टर्म होगी, तो हम उसी हिसाब से एपीजीपी में फॉर्मूला लगा देंगे आर टर्म निकालने का। ओके, तो स्टार्टिंग से कौन सी टर्म होगी आइए जानते हैं। तो इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों टोटल टर्म माइनस जो हमें टर्म दे रखी है, एंडिंग से जो टर्म हमें दे रखी है वो लगा देंगे, प्लस वन कर देंगे। ओके, इसका मतलब क्या होगा, जो टोटल टर्म कितनी है माइनस उस टर्म को लिखेंगे जो हमें बता रखी है कि एंडिंग से पांचवी टर्म क्या होगी, एंडिंग से तीसरी टर्म क्या होगी, प्लस वन कर देंगे। ओके, तो यहाँ से m इक्वल टू क्या है अपना दोस्तों आठ है, m इक्वल टू कितना है आठ है, और n की वैल्यू आपको बता रखी है लास्ट से तीसरी टर्म बतानी है, प्लस वन करोगे आप तो आठ एक नौ, नौ में से तीन गया छः। ओके, तो यहाँ से देखो आपको स्टार्टिंग से कौन सी टर्म होगी, सिक्स टर्म होगी, one two three four five six. Okay, starting से कौन सी टर्म थी ये। अब देखो यहाँ से क्या हुआ, अगर आप आपको लास्ट से तीसरी बता रखी थी और स्टार्टिंग से कौन सी टर्म है, छठी टर्म है। तो आप देखो फॉर्मूला लगा दोगे एपीजीपी वाला कि स्टार्टिंग से छठी टर्म निकालने का कौन सा फॉर्म होता है, two a plus n minus one into d. इस प्रकार से आप लगा दोगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार से दोस्तों मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, अगर आपको binomial expansion के अंदर इस प्रकार की कोई भी टर्म आए कि एंड से आपको दिया गया हो कि एंड से पांचवी टर्म कौन सी होगी, अगर हमारे पास binomial expansion ये है, ओके। इस प्रकार से अगर आपको दिया गया हो तो आप कैसे ज्ञात करेंगे। अब देखो इसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपको कोई भी एक्सपेंशन होती है, जैसे x प्लस ए की पावर n, कोई भी आपके पास क्या है एक्सपेंशन है, तो दोस्तों यहाँ पर नंबर ऑफ टर्म कितने होंगे दोस्तों, n प्लस वन होंगे, नंबर ऑफ टर्म होंगे सीक्वेंस के अंदर। जैसे कि अगर आपके पास x प्लस थ्री का x प्लस ए का अगर क्यूब होता है तो नंबर ऑफ टर्म कितने होंगे, टोटल फोर होंगे, ओके। ए की क्यूब x की क्यूब प्लस थ्री एक्स के square a plus three x a square plus a का क्यूब। तो टोटल x की क्यूब हमने निकाला था, हमारे पास कितने टर्म आए दोस्तों, फोर टर्म आए। उसी प्रकार से मैं बताना चाह रहा हूँ आपको, अगर n टर्म होते हैं तो अगर पावर n होती है तो n प्लस वन उसमें टोटल टर्म होते हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा, ओके। चलिए आगे शुरुआत करते हैं इसकी, कैसे हमें निकालना होता है। तो दोस्तों अगर एपीजीपी होती है तो उसके अंदर n प्लस वन टर्म नहीं होते, उसमें टोटल जितने टर्म बता रखे हैं उतने ही हमें देने होते हैं। लेकिन अभी हमें x प्लस ए के पावर n दे रखा है तो टोटल टर्म उसमें कितने होंगे, n प्लस वन होंगे। हमें पावर दे रखी है, जैसे देखो यहाँ पर n है, हमें n है तो हमें इतना पता होना चाहिए कि इसमें n प्लस वन टर्म आएगी, ओके। क्योंकि एपी के अंदर तो टोटल m टर्म थी तो हमने m लिख दिया। उसी प्रकार से a प्लस बी की पावर अगर n हो तो उसमें दोस्तों n प्लस वन टर्म होती है, और n प्लस वन टर्म होती है तो हम m की जगह क्या करेंगे, m प्लस वन करेंगे, ओके। और n की जगह मान लीजिए मैंने आरवा टर्म पूछा था, कौन सा टर्म पूछा था, आरवा टर्म मैंने पूछा है। तो सबसे पहले तो हमें यह बताना है कि टोटल टर्म कितनी है, तो दोस्तों हमने लिख दिया n प्लस वन टर्म है। मैंने को बताना है आरवा टर्म क्या होगा, तो मैंने r लिख दिया प्लस वन, समझ में आ रहा है, ओके। तो यहाँ से क्या होगा दोस्तों, n फिर माइनस are होगा और प्लस वन और प्लस वन टू होगा, ओके। अगर आपको ऐसे ही पूछे कि टोटल कितने टर्म है वो आपको पता चल जाएगा, क्वेश्चन से आपको पता चलेगा टोटल कितने टर्म है। आपको पूछे लास्ट से पांचवा टर्म कौन सा होगा तो आप क्या करोगे, n प्लस वन कर दोगे, माइनस जो टर्म पूछा है पांचवा कर दोगे, प्लस वन कर दोगे आप। तो टोटली फाइनली जो फॉर्मूला बनेगा ये n minus two plus r बनेगा। जैसे कि इस फॉर्मूले में अगर देखें हम तो हमें लास्ट से पांचवा टर्म पूछा था, हम ये जानेंगे कि स्टार्टिंग से कौन सा टर्म था और स्टार्टिंग से फॉर्मूला हमें पता है टी आर प्लस वन हमें पता है, ओके। तो एन की वैल्यू दोस्तों कितनी है, नाइन है, और माइनस आर कितना है, आर कितना है दोस्तों, पाँच है और प्लस टू। ओके, तो स्टार्टिंग से क्या होगा, ये सिक्सवीं टर्म बनेगी, नौ दो ग्यारह, ग्यारह में से पाँच गए छः। ओके, तो स्टार्टिंग से कौन सी टर्म होगी दोस्तों, सिक्स्थ जो टर्म होगी वो स्टार्टिंग से हमारी टर्म होने वाली है। ओके, स्टार्टिंग से कौन सी टर्म है, सिक्स टर्म होने वाली है। अब दोस्तों आइए इस क्वेश्चन को करते हैं। ये जो क्वेश्चन था एक्स की क्यूब, ये जो हमारा क्वेश्चन दे रखा था वो था एक्स की cube y two minus two x की क्यूब बाई नाइन का हमें क्या बताना है, लास्ट से फिफ्थ टर्म हमें बतानी है। तो हमने अभी देखा कि स्टार्टिंग से कौन सा टर्म है, स्टार्टिंग से सिक्स्थ टर्म है ये। ओके, तो टी आर प्लस वन का जो फॉर्मूला है दोस्तों, टी आर प्लस वन का फॉर्मूला जो है वो एन सी आर एक्स की पावर एन माइनस आर और ए आर होता है। यहाँ से एन की वैल्यू मुझे दे रखी है नाइन और सी, और मुझे निकालना कितना है, जैसे देखो यहाँ पर अगर सिक्स फॉर्मूला निकालना है तो यहाँ पर दोस्तों पाँच प्लस वन मुझे करना होगा, तो यहाँ पर कितनी वैल्यू आएगी, पाँच वैल्यू आएगी। ओके, और यहाँ से क्या होगा, x की जगह कितना है, x की क्यूब बाई टू की पावर एन माइनस आर मतलब नाइन माइनस फाइव, और ए की जगह क्या है, माइनस टू बाई एक्स की क्यूब की पावर कितनी आएगी दोस्तों, फाइव आएगी। ओके, यहाँ से होगा नाइन सी फाइव और एक्स की cube by two multiply multiply four और माइनस टू की पावर एक्स की क्यूब। ओके दोस्तों, अब इसको कैसे लिखेंगे, nine eight seven six five. Okay, हमने पाँच तक इसको लिख लिया, नौ आठ सात छः पाँच, और फिर करेंगे नीचे फैक्टोरियल फाइव, फाइव फोर थ्री टू वन, और यहाँ से दोस्तों जो वैल्यू आएगी वो x की पावर कितनी आएगी, बारह, और यहाँ से आएगी दो की पावर चार, और दोस्तों माइनस टू की पावर पाँच कितना होता है, माइनस दो की पावर पाँच, नेगेटिव चिन्ह बाहर आ जाएगा। ओके, नेगेटिव बाहर निकाल देंगे, दो की पावर पाँच, और ये क्या होगा, x की पावर पंद्रह। ओके दोस्तों, तो यहाँ से इसको अगर कैंसिल आउट करूंगा तो यहाँ पर मेरे पास बचेगा दो, क्या बचेगा, दो बचेगा, क्योंकि दो की पावर पाँच दो की पावर चार से कैंसिल आउट होने के बाद इसको मैं इससे कैंसिल आउट करूंगा, यहाँ बचेगा एक्स की पावर तीन। और दोस्तों इसके बाद में हम करेंगे आठ को काटना है तो ये चार इंटू दो आठ कट गया। ओके, और, और क्या कर सकते हैं, फाइव को इससे कैंसिल आउट कर सकते हैं और थ्री को इससे अगर कैंसिल आउट करते हैं, ओके, तो क्या बनेगा, माइनस इंटू छः इंटू दो डिवाइड बाई एक्स की क्यूब।
दोस्तों ये वन अपॉन एक्स की क्यूब और है, फाइनली इसका आंसर आएगा माइनस दो सौ बावन वाई एक्स की क्यूब। ओके, माइनस दो सौ बावन वाई एक्स की क्यूब माइनस दो सौ बावन एक्स की क्यूब। फाइनली हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ओके, इसके बाद में दोस्तों अपन करते हैं अगला लेक्चर की तरफ। तो आपको ये पता होना चाहिए कि हमें अगर एंडिंग से स्टार्टिंग से कुछ पूछा हो तो हम कैसे बता सकते हैं। ओके, अब हमने जान लिया कि एपीजीपी के केस में n minus R plus two होता है, वो हम करते हैं। ओके, उसके बाद में दोस्तों हमारे पास जो है वो लेक्चर नंबर चार है। लेक्चर नंबर चार में ये जो हम जो कर रहे हैं वो लेक्चर नंबर चार ही था दोस्तों। ओके, अब इसके बाद में हमने जो मध्य पद का टर्म हमने निकालना सीख लिया था कि मध्य पद अपन कैसे निकालते हैं, वो हमने पिछले टर्म में कर लिया था। ओके, और एक्स की स्क्वायर का गुणांक भी निकालना हम अब सीख चुके हैं। ओके, अब दोस्तों हमें जो एक क्वेश्चन है वो हमें दे रखा है, आइए इस क्वेश्चन को करने का प्रयास करते हैं। चलो अगले लेक्चर में करते हैं। Thanks, thanks for watching.